Hello everyone, last lecture में हम देख रहे थे आ, कुछ फ्रेंडली माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के बारे में हमने पढ़ा था, फिर कुछ आ, जो हमारे दुश्मन थे उनके बारे में देखा था, फिर पैथोजेंस के बारे में हमने थोड़ी सी बात करी थी। तो इसके बाद अब हम आगे क्या पढ़ रहे हैं, some common human diseases caused by micro organisms. इसमें क्या पढ़ रहे हैं हम कि ये एक चार्ट दिया हुआ आपके बुक में भी दिया हुआ है, तो मुझे लगता है कि डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी एक बार आपको बता दे रहा हूँ कि जैसे देखो ह्यूमन डिजीज़ेस कौन कौन से हैं, tuberculosis, measles, chicken pox and polio. ये किससे किससे फैलता है? ट्यूबरकुलोसिस बैक्टीरिया से फैलता है, मीसल्स वायरस से, चिकन पॉक्स वायरस से, पोलियो वायरस से। मोड ऑफ ट्रांसमिशन क्या है? एयर है, एयर है, एयर या फिर कॉन्टैक्ट है, एयर या फिर वाटर है, ठीक है। अब प्रिवेंटिव मेजर्स में क्या लिखा हुआ है कि keep the patient in complete isolation, keep the personal belongings of the patient away from those of the other, vaccination to be given at suitable age. तो वैक्सीनेशन के लिए सुटेबल एजेस है, उस वो एज अगर क्रॉस कर दिया आपने उसके बाद जो है वैक्सीनेशन का कोई फ़ायदा नहीं होगा। अभी के टाइम पे जैसे आइसोलेशन में रखा जा, जा रहा है लोगों को, प्रॉपर क्वारंटाइन किया जा रहा है लोगों को, तो वैसे इस चीज़ में भी, इन सारी बीमारियों में भी रखा जा, जा सकता है लोगों को, ठीक है। आपने देखा भी होगा अगर किसी को चिकन पॉक्स हुआ है तो उसको थोड़ा सा बिल्कुल अलग रखा जाता है, ठीक है। कॉलरा बैक्टीरिया से फैलता है, टाइफाइड बैक्टीरिया से फैलता है। मोड ऑफ ट्रांसमिशन क्या है कॉलरा का? वाटर या फिर फूड, टाइफाइड का वाटर। इस इसमें क्या करना होता है अगर ये सा, ये कॉलरा या फिर टाइफाइड हो जाए तो maintain personal hygiene and good sanitary habits. इसका मतलब ये हुआ कि आप अच्छे से हाथ धुलना होता है और हमेशा अपने आप को साफ़ सुथरा रखना होगा, अच्छे कपड़े पहनने होते हैं, कपड़ों को regular time, regular basis, regular interval पे जो है साफ़ करना होता है, धुलना होता, धुलते रहना पड़ता है। अभी के टाइम में भी आप ये चीज़, ये सारी चीज़ें अप्लाई कर सकते हो। अभी के टाइम में आपको कोई बीमारी नहीं है फिर भी ये सारी चीज़ें करने को बोला जा रहा है, क्योंकि हो सकता है इन केस अगर कोई मान लो कोरोना वायरस आपके आसपास में मौजूद हो तो उस चीज़ को, उससे जो बीमारी जो हो सकती है उसको अवॉइड करने के लिए आपको बार बार हाथ धुलने के लिए बोला जा रहा है, ठीक है। इसमें कह रहा है कि consume properly cooked food and boiled drinking water, vaccination. इसमें भी वैक्सीनेशन दिया जाता है और इसमें जो है फूड तो वैसे भी हमेशा ही प्रॉपरली कुक्ड फूड ही खाना चाहिए होता है। अगर फूड ओवर कुक्ड हो गया तो भी प्रॉब्लम है, अंडर कुक्ड रह गया तो भी प्रॉब्लम है। अगर आप चिकन वगैरह खा रहे हो, मीट खा रहे हो, तो मीट तो हमेशा ही अच्छे से पका हुआ होना चाहिए। अगर वो पक, अच्छे से पका हुआ नहीं है तो हो सकता है कुछ ऐसे।
कुछ ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हो सकते हैं जो आपकी बॉडी में एंटर कर एंटर कर जाए, पैथोजेंस के जिनको बोल सकते हैं हम, और वो आपको नुकसान पहुंचाने लगे, ठीक है। हेपेटाइटिस बी वायरस से फैलता है और मोड ऑफ ट्रांसमिशन है water, drinking boiled drinking water और वैक्सीनेशन। तो इस केस में भी हेपेटाइटिस बी के भी टीके लगते हैं, आपको पता भी है। और वैसे तो नॉर्मली एक हेल्दी इंसान को भी एक हैबिट डालना चाहिए कि वो हमेशा गर्म पानी पिए, चाहे वो ठंड का मौसम हो, गर्मी का मौसम हो, गर्म पानी हमेशा ही फ़ायदेमंद होता है। ये गर्म पानी जो होता है वो आरओ के पानी से भी ज़्यादा अच्छा होता है, ठीक है। मलेरिया जो है वो प्रोटोजोआ से फैलता है। मस्कीटो जो है मोड ऑफ ट्रांसमिशन है, मस्कीटो जो है इसको कैरियर का काम करता है इसके। उसमें कह रहा है कि use mosquito net and repellents, spray insecticides and control breeding of mosquito by not allowing water to control to collect in the surrounding, ठीक है। तो ये सारा कुछ आपको वैसे ही पढ़ के समझ में आ जाता, लेकिन चलो कोई बात नहीं, मैंने रीड आउट कर दिया। आगे कह रहा है disease causing micro organisms in plants. Disease causing micro organisms in plants में क्या कह रहा है कि several micro organisms cause diseases in plants like wheat, rice, potato, sugar cane, orange, apple and others. बहुत सा, बहुत सारी जो भी फसलें आप करोगे उसमें चांसेस हो सकते हैं कि उसमें इस तरह के कुछ डिजीज़ वगैरह लग गए और सारा का सारा पूरा फसल ही ख़राब हो गया। कई बार ऐसा होता है। आप अभी सरसों का सीज़न था, सरसों के सीज़न में बहुत सारे लोगों के खेत में ऐसा हुआ होगा कि सरसों में जो है कोई बोलता है कि सरसों में जो है बीमारी लग गई, तो ये वही है, तो वो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की वजह से ही ये हो रहा है। The diseases reduce the yield of crops. तो जो क्रॉप्स में जो आपकी जो फसल बहुत अच्छी सी होने वाली थी उसमें जो है कमी आ गई, थोड़ा सा फसल बहुत अच्छे से नहीं हो पाया। They can be controlled by the use of certain chemicals which kill the microbes. तो कुछ केमिकल्स का छिड़काव किया जाता है, आपने गाँव अपने अपने खेतों में देखा भी होगा आसपास में कि लोग केमिकल्स वगैरह लाते हैं, उसको जो है मिलाया उलाया, एक एक प्रॉपर एक कंटेनर होता है, उस कंटेनर में डाला और उससे जो है स्प्रे कनेक्टेड होता है, स्प्रे से स्प्रे कर दिया अपने पूरे खेत में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Some common plant diseases caused by micro organisms. तो कुछ डिजीज़ेस हैं, इसके बारे में पढ़ लेते हैं। साइट्रस कैंकर, ये बैक्टीरिया से फैलता है और मोड ऑफ ट्रांसमिशन है एयर। इसका फिगर आप देख सकते हो। रस्ट ऑफ वीट, वीट में रस्ट लग जाता है, फंगी की वजह से होता है, एयर या फिर सीड्स, मोड ऑफ ट्रांसमिशन है। येलो वेन मोज़ेक ऑफ भिंडी, भिंडी ओकरा को बोलते हैं, वैसे लेडीज़ फिंगर भी बोलते हैं, लेकिन ओकरा जो है ज़्यादा अप्रोप्रिएट वर्ड है, ठीक है। तो आप लेडीज़ फिंगर से ज़्यादा अच्छा होगा कि अगर आप ओकरा वर्ड यूज़ करो तो, ठीक है।
और इसका जो है कौन सा माइक्रो ऑर्गेनिज्म रिस्पॉन्सिबल है इस बीमारी के लिए? वायरस। और मोड ऑफ ट्रांसमिशन इंसेक्ट्स, जो छोटे छोटे जो कीड़े होते हैं वो हो सकते हैं, उनमें जो है बीटल्स हो सकते हैं, बटरफ्लाइज हो सकते हैं, ठीक है। तो ये सारे इंसेक्ट्स जो है इनके साथ में वो वायरस चिपके हुए होंगे और जो है फसल, एक फसल पे लगा, एक फसल की वजह से दूसरे फसल पे लगता चला गया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। केमिकल मेथड। केमिकल मेथड में क्या कह रहा है? सॉल्ट्स। केमिकल मेथड्स किसको क्या करने का, जो फूड होता है उसको स्पॉइल होने से बचाने के लिए या फिर माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को रोकने का, रोकने का तरीका। तो इसमें कह रहा है कि salts and edible oils are the common chemicals generally use to check the growth of micro organisms, या फिर चेक द ग्रोथ और कंट्रोल द ग्रोथ। तो सॉल्ट एंड एडिबल ऑयल का यूज़ आप कहाँ देख सकते हो, इसके बारे में अभी बात कर रहा हूँ मैं, लेकिन आगे पहले पढ़ लेता हूँ। Therefore they are called preservatives. We add salt और acid preservatives to pickles to prevent the attack of microbes. Sodium benzoate, sodium benzoate and sodium metabisulphate are common preservatives. तो ये भी आपको याद रखना है। कॉमन प्रिजर्वेटिव्स क्या क्या हैं? Sodium benzoate and sodium metabisulphate. These are also used in the jams and squashed to check their spoilage. तो अब देखो, मैं बताना ये चाह रहा था कि कई बार आपने देखा होगा जो फ्रोज़न फूड होता है, फ्रोज़न फूड में ज़्यादातर नमक लगा हुआ था, खास करके अगर कोई मछली वगैरह है, कोई मछली बहुत ज़्यादा फेमस है, जैसे एक हिल्सा फ़िश है, वो बहुत ज़्यादा फेमस है, वो खास करके बंगाल साइड में मिलता है। अब देश के कंट्री हमारे इंडिया में अदर पार्ट्स में भी जो है ये फ़िश लोगों को खाने की इच्छा होती होगी, तो वो कैसे खाएंगे, उनके उधर साइड में तो मिलता ही नहीं है। तो क्या होता है कि मछली को जो है चारों तरफ से नमक से जो है अच्छे से पोत देते हैं, या फिर मछली को फाड़ के उसके बीच में जो है नमक डाल देते हैं, नमक भर देते हैं। तो नमक भरने से क्या होगा कि उसमें माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो है डेवलप नहीं करेंगे, और उसके ऊपर से जो है उसको फ्रीज़ कर देते हैं, उसको जो है उसके ऊपर बर्फ़ वगैरह डाल देते हैं, तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म उसके आसपास में इकट्ठा नहीं होगा, इकट्ठा नहीं होगा तो जो उसको स्पॉइल नहीं करेगा, उसको डिकम्पोज नहीं करेगा, डिकम्पोज तो नहीं करेगा तो वो मछली वैसे का वैसे रह जाएगा, सड़ना वो स्टार्ट नहीं करेगा, ठीक है। और फिर वापस जब किसी के घर में जाता है तो सबसे पहले वो तो उसको बॉयल करेंगे ताकि पूरा का पूरा उसमें जो सॉल्टी वाला पार्ट है वो सारा हट जाए, सॉल्टीनेस उसका ख़त्म हो जाए, फिर उसको जो है यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। और आप अपने घरों में भी देखे होंगे पिकल्स को जो है किस में डाल के रखते हैं, ढेर सारा उसमें तेल डाल देते हैं पिकल्स में। तेल क्यों डालते हैं? ताकि उसमें जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो है जनरेट ना हो पाए, उसमें जो है इकट्ठा ना हो पाए। और माइक्रो ऑर्गेनिजम्स में अगर इकट्ठा नहीं होंगे तो वो स्पॉइल नहीं होगा। उसको देखो सालों साल रखा आप रख देते हो पिकल्स को, अचार को, और अचार ख़राब नहीं होता। तो उसके पीछे रीज़न यही है कि जो भी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स थे उनको जो है फेवरेबल कंडीशंस नहीं मिल रहे हैं उसमें डेवलप करने के, ठीक है। तो डेवलप उसमें नहीं करेंगे तो फिर उसको सड़ाएंगे नहीं, ख़राब नहीं करेंगे, ठीक है। और उसके अलावा विनेगर भी यूज़ करते हैं, जो हमने पहले पढ़ा था, ठीक है। आगे बढ़, आगे बढ़, आगे बढ़ते हैं। Preservation by common salt. Common salt has been used to preserve meat and fish for ages. Meat and fish are covered with dry salt to check the growth of bacteria. Salting is also used to prevent amla, raw mangoes, tamarind. तो आंवला, कच्चे आम और टैमारिंड, इन सबको भी किससे प्रिवेंट किया जाता है? ख़राब होने से बचने के लिए सॉल्ट से, इसके ऊपर सॉल्ट की लेयरिंग करी जाती है, ठीक है। ऊपर वाला तो हमने पहले डिस्कस कर भी लिया था। आगे बढ़ते हैं। अगला टॉपिक कह रहा है कि अगला पॉइंट कह रहा है preservation by oil and vinegar. ये हमने वैसे भी डिस्कस कर लिया, लेकिन फिर भी एक बार पढ़ लेते हैं। Use of oil and vinegar prevents spoilage of pickles because bacteria can not live in such an environment. तो वही मैंने डिस्कस किया था पहले, तो अब इसको डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं है। Vegetables, fruits, fish and meat are often preserved by this method. आगे बढ़ते हैं। Preservation by sugar. Jams, jellies and squashes are preserved by sugar. Sugar reduces the moisture content which inhibits the growth of bacteria which spoil food. अब तो जहाँ पे मॉइस्चर नहीं होगा, मॉइस्चर नहीं होगा मतलब पानी नहीं होगा। अब बिना पानी के तो बहुत सारे, बहुत सारे जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं उनका काम ही नहीं चलता। अब पानी नहीं होगा जिस जगह पे, वहाँ पे तो लोगों को दिक्कत होगी। अब पूरा विस्कस मीडियम है, बहुत ज़्यादा जो है गाढ़ा सा पूरा शुगर है, शुगर मतलब वो लिक्विड फॉर्म में भी अगर हुआ, सिरके के फॉर्म में, उसके अंदर अगर पानी नहीं है तो बिना पानी के जो है इनकी ग्रोथ नहीं हो पाती है, रुक जाती है। और अंदर अगर माइक्रो ऑर्गेनिजम्स नहीं रहेंगे तो फिर जो है प्रिजर्वेशन हो जाएगा उसके अंदर में जो भी चीज़ें होंगी, ठीक है। तो किस किन किन चीज़ों का प्रिजर्वेशन हो, हो जाता है इससे? जैम्स का, जेलीज़ का एंड स्क्वैशेस का। Heat and cold treatment. Heat and cold treatment ये बहुत ही इंटरेस्टिंग मेजर है, बहुत ही इंटरेस्टिंग मेथड है जिसका यूज़ किया जाता है। इसके बारे में बहुत ध्यान से पढ़ेंगे। You must have observed your mother boiling milk before it is stored or used. Boiling kills many microorganisms. Similarly, we keep our food in the refrigerator. Low temperature inhibits the growth of microbes. अब देखो हमारे पास दो ऑप्शन है, या तो बहुत ही ज़्यादा गर्म कर दिया हमने खाने को, अभी बहुत ही ज़्यादा ठंडे टेम्परेचर में ले गया, उसका टेम्परेचर बिल्कुल बहुत ही ज़्यादा ठंडा कर दिया। लेकिन बेटर कंडीशन होता है बॉयल करना किसी चीज़ को, बहुत ज़्यादा गर्म कंडीशन में रख देना। बहुत ज़्यादा गर्म कंडीशन में रखेंगे तो इसके अंदर जो भी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो सारे के सारे मर जाते हैं। तो यही सेम जैसे पानी, दूध को हम बॉयल पहले करते हैं, उसी तरीके से हमें पानी को भी पहले बॉयल करके पीना चाहिए होता है। अगर आप ये करना स्टार्ट कर देते हो तो आप आपका जो बॉडी का जो मिनरल्स की ज़रूरत होती है वो तो थोड़ी सी ज़रूरत है तो पानी भी कंप्लीट करता है। जो ग्राउंड वाटर होता है, ग्राउंड वाटर में मिनरल्स भी मिले हुए होते हैं और जो आरओ वाला पानी होता है उसमें मिनरल्स, वो मिनरल्स को भी छान देता है। तो हमें कोशिश ये करना चाहिए कि अवॉइड करो आरओ के पानी को और स्टार्ट कर दो बॉइल्ड वाटर पीने का, पीने की आदत डाल दो, ठीक है। आज इतना ही रहने देते हैं, बाकी आगे कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट टाइम। Thank you.